साथियों नमस्कार, मैं Mahesh Chander Kaushik एक बार फिर से अपने YouTube चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आपके लिए। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक टर्टल ट्रेडिंग पे चर्चा करेंगे। मेरे कुछ फॉलोअर्स ने कमेंट करके डिमांड की थी कि मैं टर्टल ट्रेडिंग के बारे में वीडियो बनाऊं, तो आप बहुत ही, मैं आपको सरल शब्दों में बहुत ही अच्छी एक ट्रेडिंग की मेथड बताऊंगा, जिसके अंदर आप देखेंगे कि कैसे हमने यदि टर्टल ट्रेडिंग की होती तो रिलायंस के शेयर में बहुत ही सेफ्टी से, बहुत ही सेफली हमने 51% मुनाफा कमाया होता और ये किसी में भी लागू हो जाएगी। और इस विधि की एक विशेषता ये भी है टर्टल ट्रेडिंग की कि आज तक मेरे वीडियोज़ में आपने देखा होगा, जो ऑटोमेटेड सीट वाले वीडियोज़ है, जो मेरे स्विंग ट्रेडिंग वाले वीडियोज़ है, मैं स्टॉप लॉस को ज़्यादा प्राथमिकता नहीं देता, मैं स्टॉप लॉस के बारे में वीडियोज़ में ज़्यादा बात नहीं करता। लेकिन इस वीडियो में पहली बार जो है स्टॉप लॉस होने वाला है। और आज तक आपने जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बारे में सिर्फ सुना होगा, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आता होगा कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कैसे लगाएं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, सब कुछ इसमें बताया जाएगा। लेकिन जैसा कि हमारे यहाँ एक परंपरा है, हमारे हमारे चैनल पे एक रिवाज है कि मेरे जिन फॉलोअर ने पिछले एक महीने में मेरी विधियों से मुनाफा कमाया है और उन्होंने zerodha का जो 60 डे चैलेंज है उसमें इनाम जीता है, उनके पिछले एक महीनों में 30 फॉलोअर्स के उन इनाम के certificates के मेरे पास ईमेल आए हैं। आप भी यदि इनाम जीतते हैं तो उस सर्टिफिकेट को मुझे ईमेल कर देना, ईमेल आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो हम हमारे चैनल पे एक रिवाज है कि उन फॉलोअर्स के certificates पहले हमारे चैनल पे हम दिखाते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो आइए पहले इन सभी जो 30 जो ट्रेडर ने पिछले एक महीने में सर्टिफिकेट जीत के मुझे ईमेल किया है, उन सबको बधाई और शुभकामनाएं दे दें। 4 मिनट का पार्ट है, जिसको ये सर्टिफिकेट देखने में रुचि नहीं हो 4 मिनट वीडियो को आगे स्किप कर सकता है। ये पहला सर्टिफिकेट हमें भेजा है सूर्य प्रफुल्ल राजहंस जी ने, बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं आपको सूर्य प्रफुल्ल राजहंस जी। दूसरा सर्टिफिकेट भेजा है मुरुगन भूपेंद्रा जी ने, मुरुगन भूपेंद्रा जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। राधेश्याम दादित जी ने लगातार चौथी बार ये सर्टिफिकेट जीता है। राधेश्याम दादित जी लगातार चौथी बार सर्टिफिकेट जीतने पर आपको बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। ये हैं किरण जगन्नाथ पाटिल जी, बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं किरण जगन्नाथ पाटिल जी, आप जीवन में ऐसे ही आगे तरक्की करते रहें। फिर हैं हमारे प्रकाश नागजी भाई दनानी जी, प्रकाश नागजी भाई दनानी जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये है उमेश कुमार अहिरवार जी, उमेश कुमार अहिरवार जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। मुकेश कुमार मौर्य जी ने भी सर्टिफिकेट जीता है, मुकेश कुमार मौर्य जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। फिर है अमर कुमार मनु भाई गड़िया जी, अमर कुमार मनु भाई गड़िया जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
चिदानंद बाबूराव गोटाखिंडी जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई। चिदानंद जी ने भी दूसरी बार लगातार सर्टिफिकेट जीता है, तो चिदानंद बाबूराव गोटाखिंडी जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। फिर है दक्षता अशोक भटकर जी, दक्षता अशोक भटकर जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। अगला सर्टिफिकेट है देवेंद्र नारायण खाड़े जी का। देवेंद्र नारायण खाड़े जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। दीक्षा गुप्ता जी ने लगातार आठवीं बार सर्टिफिकेट जीता है। दीक्षा गुप्ता जी आपने तो बहुत दिल खुश कर दिया, लगातार आठवीं बार सर्टिफिकेट जीत के भेजा है। दीक्षा गुप्ता जी आप जीवन में ऐसे ही आगे तरक्की करते रहें, आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। बिल्कुल गोल्डन सर्टिफिकेट भेजा है आपने। अगले हैं कमलेश जावेर भाई नासिद जी। कमलेश जावेर भाई नासिद जी ने भी लगातार दूसरी बार जीता है। कमलेश जावेर भाई नासिद जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये है महीपति वी पाटिल जी। महीपति वी पाटिल जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। मुनमुन बनर्जी जी ने ये सर्टिफिकेट जीत के हमें भेजा है। मुनमुन बनर्जी जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। परमीला द्विवेदी जी ने सर्टिफिकेट जीत के हमें भेजा है। परमीला द्विवेदी जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। रामपाल सिंह यादव जी ने सर्टिफिकेट जीत के हमें भेजा है। रामपाल सिंह यादव जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये है रतनगीता रत्नाकर राव शिंदे जी। रतनगीता रत्नाकर राव शिंदे जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। रवीश कुमार जी ने लगातार दूसरी बार ये सर्टिफिकेट जीत के हमें भेजा है। रवीश कुमार जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। सतीश कुमार मौर्य जी ने ये सर्टिफिकेट हमें भेजा है। सतीश कुमार मौर्य जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये सर्टिफिकेट भेजा है हमें सुधीर कृष्णा बुहाड़ जी ने। सुधीर कृष्णा बुहाड़ जी आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। और ये इसके बाद इन्होंने अपना दूसरी बार जीतने का भी भेजा है। पहले वाला सर्टिफिकेट इनका पहली बार जीतने का था और बाद वाला ये दूसरी बार जीतने का है। तो सुधीर कृष्णा बुहाड़ जी आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। अगले फॉलोअर है सुनील कुमार वैष्णव जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये है सुमन सुनील कुमार वैष्णव जी। तो सुमन सुनील कुमार वैष्णव जी आपने दूसरी बार जीता है, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। उमा लिखर जी हैं, उमा लिखर जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। अगले फॉलोअर है विक्रांत मल्होत्रा जी। विक्रांत मल्होत्रा जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। विशाल सक्सेना जी ने सर्टिफिकेट हमें भेजा है। विशाल सक्सेना जी आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। अगला सर्टिफिकेट हमें भेजा है वलीउद्दीन अहमद जी ने। वलीउद्दीन अहमद जी आपको भी बहुत बहुत हार्दिक बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं वलीउद्दीन अहमद जी आपको।
ये भेजा है हमें योगेश कुमार जी ने। योगेश कुमार रावल जी, आपको भी बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। और ये सर्टिफिकेट हमें भेजा है जुलेखा खानम जी ने। जुलेखा खानम जी ने लगातार दूसरी बार सर्टिफिकेट जीता है। जुलेखा खानम जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। तो ये 30 फॉलोवर्स ने सर्टिफिकेट जीत के मुझे भेजे थे। मुझे बहुत खुशी होती है इस प्रकार सर्टिफिकेटों से। आप भी यदि zerodha 60 डे चैलेंज जीतते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं अपना ईमेल आईडी प्रोवाइड करा रहा हूं, आप मुझे ईमेल करा सकते हैं। अगले वीडियो में आपका सर्टिफिकेट दिखाया जा सकेगा। धन्यवाद। मेरे वीडियो के हमेशा दो भाग होते हैं। पहला भाग थ्योरेटिकल होता है जिसमें आपको थ्योरी समझाई जाती है, और दूसरा भाग प्रैक्टिकल होता है जिसमें मैं आपको प्रैक्टिकल में किसी शेयर में इस भाग को अप्लाई करके दिखाऊंगा कि जो थ्योरी मैंने समझाई पिछले एक दो सालों में आपने उस थ्योरी से काम किया होता तो प्रैक्टिकल में क्या होता। और मैं आपको गूगल फाइनेंस पे एक ऑटोमेटेड सीट भी बना के दूंगा जो टर्टल ट्रेडिंग के बारे में सब कुछ आपको ऑटोमेटिक आंकड़े ला के देगी। गूगल फाइनेंस पे ऐसी ऑटोमेटेड सीट हम बना सकते हैं, तो टर्टल ट्रेडिंग की वो सीट भी बताऊंगा। लेकिन पहले हम क्या करते हैं, टर्टल ट्रेडिंग की एक छोटी सी रूपरेखा मैं आपको समझा देता हूँ शॉर्ट में कि टर्टल ट्रेडिंग क्या भला है। आप सोच रहे होंगे इसका नाम भी बड़ा अजीब सा लग रहा होगा आपको। टर्टल मानी होता है समुद्री कछुआ, समुद्र में जो कछुआ होता है उसको कहते हैं टर्टल। तो अब टर्टल ट्रेडिंग क्या चीज़ होती है, देखो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर फाइनेंशियल वर्ल्ड मैगजीन एक किताब आती है अमेरिका के अंदर, फाइनेंशियल वर्ल्ड मैगजीन काफ़ी प्रतिष्ठित मैगजीन है, उसके अंदर वॉल स्ट्रीट के टॉप प्लेयर्स के बारे में एक आर्टिकल छपा। उसकी जो कवर स्टोरी थी, फाइनेंशियल वर्ल्ड मैगजीन की कवर स्टोरी थी, जिसमें वॉल स्ट्रीट के टॉप प्लेयर्स के बारे में एक आर्टिकल छापा गया। उस आर्टिकल में 25वें स्थान पे नाम था जेरी पार्कर का, जिसने एक साल के अंदर ही जो है 35 मिलियन डॉलर कमाए थे। 35 मिलियन डॉलर यानी लगभग 3.5 करोड़ रुपये एक साल में कमाए थे उसने। तो ये टॉप प्लेयर के अंदर 25वां स्थान था इसका, इससे ऊपर वाले भी थे, लेकिन इस 25वें स्थान पर टॉप प्लेयर जेरी पार्कर के ब्रैकेट में लिखा था टर्टल, और टर्टल के साथ में लिखा था former pupil of R Dennis W Egdart. अब लोगों की जिज्ञासा हो गई कि ये जो टर्टल क्या बला है, और ऐसे 23 लोगों के लिखा था, जो 100 टॉप 100 प्लेयर थे उसमें से 23 लोग थे टर्टल। और वो टर्टल क्या थे, वो एक गुरु थे अमेरिका में, आर डेनिस और डब्ल्यू एगडाट, दोनों मेन ये आर आर डेनिस थे, उस आर डेनिस के शिष्य थे। जैसे आप लोग मेरे फॉलोअर्स हो वैसे वो आर डेनिस के फॉलोअर्स थे। 100 में से 23 लोग ऐसे थे, उन्होंने अच्छा खासा मुनाफा किया था, टॉप 100 प्लेयर्स में उनका नाम आया था। तो लोगों को जिज्ञासा हुई कि ये जो टर्टल क्या बला होती है। तो अब टर्टल सुनिए, उन्नीस सौ तिरासी में आर डेनिस ने एक स्कूल खोला था, उस स्कूल के अंदर टर्टल को ट्रेनिंग दी जाती थी। असल में वारेन बफेट ने कहा था कि शेयर बाजार में ट्रेडिंग करना द ओवेरियन लॉटरी है। द ओवेरियन लॉटरी का मतलब कि माता के गर्भ में ही बच्चा ट्रेडिंग की स्किल सीख के आता है, जीन्स होते हैं उसके अंदर, जिसके अंदर ट्रेडिंग के जीन नहीं है वो शेयर बाजार में पैसा नहीं कमा सकता। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा वारेन बफेट ने कहा था। तो अमेरिका में माना जाता था कि ये द ओवेरियन लॉटरी है। तो इस बात को गलत साबित करने के लिए आर डेनिस और उनके पार्टनर थे डब्ल्यू एगडाट, उन्होंने शर्त लगाई कि जैसे वो एक घूमने गए थे कई बार, बाहर वहाँ घूमने गए तो वहाँ उन्होंने सिंगापुर गए थे, वहाँ देखा उन्होंने एक टर्टल फार्म था। टर्टल फार्म मानी एक फार्म था जिसके अंदर समुद्री कछुओं को पाल पोस के बड़ा किया जा रहा था। तो उन्होंने कहा जैसे ये समुद्री कछुए बड़े करते हैं, समुद्री कछुए उगा रहे हैं, जैसे ये जैसे ये जो टर्टल को ग्रो करते हैं, वैसे हम ट्रेडर को ग्रो कर सकते हैं। जैसे मैं आपको सिखाता हूँ ना वीडियो में, वैसे हम टर्टल जो एक जो टर्टल की तरह ट्रेनिंग दे के ट्रेडर शेयर बाजार में बढ़ा सकते हैं। इसलिए उनका जो मेथड था उसका नाम पड़ा टर्टल ट्रेडिंग। और उन्होंने अखबार में एडवर्टाइजमेंट दिया, अखबार में एडवर्टाइजमेंट दे के अकाउंटेंट, नर्स, ऐसे अलग अलग फील्ड से उसने लोगों का चयन किया। कोई जो कपड़े सिलने वाला था, कोई अकाउंटेंट था, कोई नर्स थी, इंटरव्यू लेकर उन्होंने लोगों का चयन किया। और आर डेनिस इतने महान गुरु थे, उन्होंने अपनी तरफ से उनको 10-10 लाख रुपए प्रोवाइड कराए। उनको कहा कि यदि आप टर्टल ट्रेडिंग में आपको सिखाऊंगा, टर्टल ट्रेडिंग में अंदर पैसा भी मेरा है, 10 लाख रुपए मैं आपको दूंगा, उस 10 लाख में से यदि आपको लॉस होता है तो आपका कुछ नहीं बिगड़ा, मेरे गए, और यदि प्रॉफिट होता है तो 15% प्रॉफिट आपका, 85% मेरा। इस डील पे उन्होंने जो है टर्टल ट्रेडिंग उनको सिखाना प्रारंभ किया था। तो ये तो एक संक्षिप्त इतिहास मैंने बता दिया है। जिनको वैसे तो किसी को किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसकी एक किताब है द complete turtle trader, Amazon पे मिल जाएगी, 925 रुपये की किताब है, इंडिया में काफ़ी महंगी लगती है आपको, तो 925 रुपये की उस बुक को खरीदने की जरूरत नहीं है। फिर भी किसी को रुचि जागृत हो जाए, इंग्लिश में किताब है द कम्प्लीट टर्टल ट्रेडर, किसी को रुचि जागृत हो जाए मेरा वीडियो देखने के बाद कि मैं और भी इसमें विस्तार से जाऊं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका अमेजन का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहां जाके आप द कम्प्लीट टर्टल ट्रेडर किताब भी पढ़ सकते हैं, पर जरूरत नहीं है। मैं मेरे वीडियो में एक नया फिल्टर भी उसमें ऐड कर रहा हूँ, जो टर्टल ट्रेडिंग की जो उन्नीस सौ तिरासी वाला मेथड था उसमें एक फिल्टर भी नया लगाऊंगा मैं, क्योंकि आज के दौर में वो लगाना अति आवश्यक है। तो थोड़ा मॉडिफाइड रूप मैंने इसका जो टर्टल ट्रेडिंग का किया है। तो ये तो इसकी हिस्टोरिकल बात हो गई। अब अगले पार्ट में हम इसका थ्योरेटिकल पार्ट समझेंगे। तो टर्टल ट्रेडिंग में सिंपली दो रूल थे, बहुत ही सिंपल है टर्टल ट्रेडिंग, आपको सुनते ही समझ में आ जाएगी। बहुत सिंपल रूल थे उसमें कि पहला रूल ये था कि कोई भी शेयर उसके 20 दिन का हाई बनाता है, 20 दिन मानी एक महीने का हाई, 4 वीक का हाई, एक वीक के अंदर 5 ट्रेडिंग सेशन होते हैं, तो 4 वीक का हाई मानी उसका 20 डेज हाई। कोई भी शेयर में जो प्राइस पिछले 20 डेज में नहीं आया, 20 ट्रेडिंग डेज में नहीं आया, यानी पिछले एक महीने में जो प्राइस उस शेयर ने नहीं देखा वो यदि आ गया है तो उसको खरीद लो। ये सीधा सा सिस्टम था बाय के लिए, ये रूल था रूल 1 के अंदर। और सेल के लिए था कि पिछले 10 दिन का लो, पिछले जो 2 वीक का लो जो है उसको स्टॉप लॉस की तरह रखो, उसको जो है 10 दिन का लो यदि आ गया तो उसको बेच के निकल जाओ। तो मानो कि वो जो है ये ब्रेकआउट रॉन्ग हुआ था। ये बिल्कुल Darvas Box Theory से मिलता जुलता है। आपने देखा होगा कि Darvas Box Theory में हम पिछले 5 दिन का हाई प्राइस यूज़ करते हैं, बस सिर्फ उसमें हम स्टॉप लॉस नहीं रखते, उसके अंदर हम उसको स्विंग ट्रेडिंग की तरह करते हैं कि 8-9 बार एवरेज आउट हो, इस तरह से गुंजाइश रखते हैं। जिन्होंने Darvas Box Theory का पिछला वीडियो नहीं देखा उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो मेरी जो Darvas Box Theory वाला वीडियो है उसमें हम क्या करते हैं, 5 डे का हाई खरीदने के लिए यूज़ करते हैं। STP Method में हम उसका जो है दो हफ्ते का लगभग टेन डेज का ही जो है हम खरीदने के लिए यूज़ करते हैं STP Method में। इसके अंदर ये रूल वन उससे मिलता जुलता था, लेकिन हम यहाँ रूल वन का यूज़ ही नहीं करेंगे। मेरी जो टर्टल ट्रेडिंग वाला वीडियो है उसमें मैं रूल वन का यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि उनकी जो उस समय जो रिचार्ड डेनिस सर की उस समय एक शर्त थी उस समय कि रूल वन के अंदर आपको तभी प्रयोग करना है जब आपकी पिछली ट्रेडिंग यदि प्रॉफिट में रही हो तो रूल वन के अंदर ट्रिगर होते हुए भी उसको नहीं खरीदना। तो वो तो क्या लगातार ट्रेडिंग करते थे इस तरह से, एक ही शेयर में बार बार ट्रेडिंग करते थे, तो आप ये कहाँ हिसाब रखोगे। दूसरा ये कि उन्नीस सौ तिरासी में जो है मार्केट इतना वोलेटाइल नहीं होता था, उस समय ऑनलाइन ट्रेडिंग नहीं होती थी, ऑनलाइन डीमेट अकाउंट नहीं होते थे, शेयर बाजार ऑनलाइन नहीं होता था और इतने सारे उसके अंदर ट्रेडर नहीं होते थे। तो आजकल तो मार्केट बहुत वोलेटाइल होता है, टेन डेज का लो तो जो है लगभग हर दो तीन दिन के अंदर हो जाएगा ट्रिगर, और आप बहुत जल्दी आपको शेयर बेच के बाहर निकलना पड़ेगा, बार बार आपको लॉस बुक करना पड़ेगा, तो आप लॉस में भी जा सकते हो। तो मेरी मेथड में मैं ये रूल वन मैंने आपको सिर्फ जो है थ्योरेटिकल पार्ट के रूप में समझाने के लिए बता दिया, लेकिन मेरी मेथड के अंदर मैं ये रूल वन का प्रयोग नहीं करूँगा। मेरी मेथड में सिर्फ रूल टू ही काम में आएगा आपके। रूल टू क्या है? रूल टू के अंदर 55 डे का हाई देखा जाता है, 11 वीक का, 11 वीक लगभग जो है तीन महीने से एक वीक ही कम है ये। तो तीन महीने का ये जो हाईएस्ट प्राइस होता है इस पे यदि कोई शेयर खरीदता है तो फाल्स ब्रेकआउट होने की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन एक रिस्क भी होता है कि आप शेयर के हाईएस्ट स्तर पे जाके फंस सकते हैं। यानी उसने तीन महीने का ये हाईएस्ट प्राइस बनाना हुआ, उसका सबसे हाईएस्ट स्तर था वो, मान लो उसका ईयर हाई था, वहाँ जाके आपने खरीद दिया और आप उसके अंदर फंस गए। तो इसको रोकने के लिए मैंने मेरी जो गूगल फाइनेंस पे ऑटोमेटिक शीट दी है उसके अंदर एक फिल्टर भी लगाया है, तो वो फिल्टर मैं आपको अलग से अभी अगले भाग में प्रैक्टिकल में समझाने वाला हूँ। तो इसके अंदर सेल कब करना है? बीस दिन के लो पे, यानी पिछले जो फोर वीक का जो लोवेस्ट प्राइस यदि बन गया, पिछले चार बीस दिन में, पिछले फोर वीक में जो उसका लो प्राइस था उससे भी यदि वो नीचे आ जाता है, शेयर नीचे आके बंद हो जाता है, हम तो उसको क्लोज प्राइस पे लेंगे उल्टा, क्योंकि आप ज़्यादातर जानते हैं कि मैं आफ्टर मार्केट ऑर्डर भरना ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। या उसका जो है जो हम जो जीटीटी ऑर्डर भर के रखेंगे, गुड टिल ट्रिगर ऑर्डर होता है जीटीटी ऑर्डर, जीटीटी ऑर्डर हम पहले से भर के रखेंगे बीस दिन के लो का, जब भी आएगा वो उसमें ट्रिगर हो जाएगा। तो उसको चाहे आप स्टॉप लॉस कह दें और चाहे उसको जो है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कह दें, यानी यदि शेयर भाग्य से आपके बढ़ता रहा उसके बाद तो आपका वो स्टॉप लॉस भी ऑटोमेटिक ट्रेलिंग होता रहेगा। आप प्रैक्टिकल सीट में समझना कि मैं रिलायंस का एग्जांपल देके समझाऊंगा कि कैसे उसके अंदर 51% Profit टारगेट जो है कमाया गया इस विधि के द्वारा, वो आपको दिखाऊंगा। और रिलायंस यानी किसी भी शेयर में आप उसको प्रयोग करके देख सकते हैं। लॉस होगा तो बहुत मामूली लॉस होगा और ज़्यादातर मामलों में प्रॉफिट ही होगा, और प्रॉफिट बहुत हायर स्तर पे जाके होगा। जो आप ये तीन चार पाँच दस परसेंट प्रॉफिट बुक करते हैं उससे कहीं ज़्यादा हायर प्रॉफिट होगा, और लॉस होगा तो मात्र एक दो परसेंट का ही उसके अंदर होगा। तो रिस्क रिवार्ड रेशो बहुत अधिक होता है इसके अंदर।
और अभी मैं इसको और डिटेल में समझाता हूँ आपको। देखिए, अब मान लीजिए ये कोई शेयर का ग्राफ है, ऐसा मान लीजिए आपको, बाकी प्रैक्टिकल में मैं आपको एग्जांपल देके भी समझाऊंगा, ये थ्योरेटिकल भाग है। तो आप मान लीजिए कि कोई, ये कोई शेयर का ग्राफ है और यहाँ आपने देखा उस शेयर का 55 डे का हाई जो ये था, ये हाईएस्ट स्तर था उसका, पिछले 55 डेज में आप देखो तो ये स्तर उसका हाईएस्ट है। यहाँ आपने यदि गुड टिल ट्रिगर ऑर्डर भर के छोड़ दिया, जी टी टी ऑर्डर इसको कहते हैं, यहाँ आपने इस हाईएस्ट स्तर का जी टी टी ऑर्डर भर के छोड़ दिया तो ये दिखती बात है, यहाँ जाके ऑर्डर आपका जो ट्रिगर हो जाता और ट्रिगर होने के बाद ये शेयर आपको प्रॉफिट देता या नहीं देता, इसके ये इसका हाईएस्ट पॉइंट बनता, ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, उसके बाद ये गिरना शुरू हो जाता और इसके 20 दिन का लो मान लो यहाँ जाके होता, तो आप मामूली लॉस पे तो बाहर निकल जाते, लेकिन आपको लॉस होता और इस हाईएस्ट स्तर पे आपको फालतू में ये पैसा आपका इन्वेस्ट होता और फिर आप लॉस खा के बाहर निकलते, आपका हौसला डाउन होता। तो इसके लिए मैंने एक नियम बनाया है कि उसके 55 दिन का जो ये 55 डेज का जो हाईएस्ट प्राइस है, शेयर खरीदते समय हम ये देखेंगे जीटीटी ऑर्डर भरते समय, शेयर खरीदते समय नहीं, जीटीटी ऑर्डर फीड करते समय। यदि आपको बात कम भी समझ में आ रही है तो आगे जब रिलायंस की मैं प्रैक्टिकल सीट अभी समझाऊंगा तो आपको और समझ में आ जाएगी कि जीटीटी ऑर्डर फीड करते समय हम ये देखेंगे कि शेयर का जो वर्तमान प्राइस है वो इस 55 डेज हाई से 10% से 20% तक नीचे होना चाहिए। शेयर का जो सीएमपी है, करंट मार्केट प्राइस है, वो बिलो होना चाहिए 50 डे के जो हाईएस्ट प्राइस, जिस प्राइस पे हम जीटीटी ऑर्डर भरेंगे उससे 10 से 20% बिलो होना चाहिए। जैसे अभी मान लीजिए रिलायंस का एग्जांपल लीजिए कि रिलायंस ने मान लीजिए लगभग जो मुझे सही तो याद नहीं है, मान लो कि तेईस सौ निन्यानवे के करीब उसका रिलायंस का मान लो 55 डेज का हाईएस्ट प्राइस है अभी, मान लो सबसे हाईएस्ट स्तर था उसका। उसके बाद रिलायंस वापस टूट गया, अभी रिलायंस जो है उन्नीस सौ निन्यानवे के करीब मान लीजिए आ गया है, उन्नीस सौ निन्यानवे के करीब रिलायंस का शेयर जो है अभी चल रहा है। तो ये जो है उस 10% से 20% तक टूटा हुआ है अभी। तो हम जो जीटीटी ऑर्डर अभी इसमें भरना स्टार्ट कर सकते हैं रिलायंस में, और जब हम भरेंगे तो उसमें क्या होगा कि यदि ये वापस इस जो तेईस सौ और कुछ रुपए इसका जो हाईएस्ट प्राइस था उससे ऊपर जाता है, यानी तो ही हम मानेंगे रिलायंस में नई फ्रेश जो तेजी शुरू हो गई, नहीं तो हम जीटीटी ऑर्डर भले ही भर देंगे, उसको कभी-कभी आपको हफ्ते दो हफ्ते में अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि पचपन डेज का ये हाईएस्ट प्राइस भी चेंज होता रहेगा। यदि रिलायंस का शेयर आगे गिरता रहा यदि तो पचपन डेज का हाईएस्ट प्राइस उस अनुपात में कम होता रहेगा, तो कभी-कभी उसको आपको अपडेट करना पड़ेगा। वो सारा अभी प्रैक्टिकल सीट आप समझेंगे तो और समझ में आ जाएगा। लेकिन फिल्टर का फायदा ये होगा कि ये जब तेईस सौ निन्यानवे बन रहा था तब यदि हमने बाईस सौ पचास पे मान लीजिए जीटीटी ऑर्डर भर के रखा होता, बाईस सौ पचास इसका पचपन डेज का जो है हाईएस्ट प्राइस होता, उस समय हमने जीटीटी ऑर्डर पास में भर दिया होता तो ये ऑर्डर तो हो जाता ट्रिगर और थोड़ा सा बढ़ के वापस शेयर गिरना स्टार्ट हो जाता। तो मेरा फिल्टर क्या है, मैंने इसमें एक एक्स्ट्रा फिल्टर लगाया है, वो फिल्टर ये है कि जीटीटी ऑर्डर भरते समय जीटीटी ऑर्डर भरते समय शेयर का करंट मार्केट प्राइस उसके पचपन दिन के हाई से 10 से 20 परसेंट की रेंज में नीचे होना चाहिए। 20 परसेंट से ज़्यादा नीचे होगा तो कोई इतना जल्दी बढ़ना नहीं, इसलिए आपको जीटीटी ऑर्डर भर के फालतू दुख पाने की आवश्यकता नहीं। और 10 परसेंट से यदि ऊपर है उसका प्राइस तो समझो कि वो काफ़ी पास में आ गया है, अब उसमें बढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं। हम चाहते हैं उसको यहीं पकड़ें, हम चाहते हैं हम तो रिलायंस को यहाँ पकड़ते, तब ये पचपन दिन का हाई मान लो उसका जो जो भी बना होता उससे हम यहाँ रिलायंस को पकड़ लेते और उसको पकड़ के फिर हम यहाँ तक Profit बुक करते। तो ये आपको भी प्रैक्टिकल सीट में और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा यदि भी समझ में नहीं आ रहा है तो। ये वीडियो का थ्योरेटिकल भाग शुरू हो गया है। अब प्रैक्टिकल सीट में क्या हुआ कि मैंने मेरे फॉलोअर्स से पूछा, दो, दो हफ्ते पहले मैंने आप लोगों को, दो हफ्ते नहीं सॉरी एक हफ्ते पहले मैंने आप लोगों को एक टास्क दिया कि आप वोटिंग कीजिए मेरे चैनल पे, मैंने कम्युनिटी टैब में जाके कि कौन से शेयर का एग्जाम्पल लेके समझाऊं। रिलायंस भी आप लोगों ने चूज किया है, तो पहले आइए उस वोटिंग का परिणाम देख लेते हैं।
एक सप्ताह पहले मैंने मेरे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में, मैंने मेरे चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट में एक पोल करवाया कि मैं टर्टल ट्रेडिंग सिस्टम पे जो वीडियो बनाऊं उसमें कौन से शेयर को एग्जांपल के रूप में यूज़ करूं। तो आप देख सकते हैं टोटल 5400 लोगों ने वोट किया, उसके अंदर रिलायंस 48 परसेंट वोट पा करके क्लियर कट विजेता रहा है। वैसे तो आप किसी भी सिस्टम में खुद यूज़ कर सकते हैं, अभी मैं आपको जो सीट बना के समझाऊंगा, आप चाहें तो ऐसी सीट खुद बना लें। जिन्होंने टीसीएस को वोट किया वो टीसीएस की सीट खुद बना के देख सकते हैं। ये सभी पे लगभग लागू हो जाएगा। इसमें क्या होगा कि Profit होगा तो अच्छा खासा होगा, नहीं तो नुकसान होगा तो बहुत ही मामूली होगा। तो अब मैं आपको अगले पार्ट में इसको, इस पोल में जो रिलायंस विनर हुआ है, रिलायंस के ऊपर प्रैक्टिकल में एग्जांपल देके समझाऊंगा कि कैसे रिलायंस में टर्टल ट्रेडिंग सिस्टम को प्रैक्टिकल में अप्लाई किया जाता है।
तो जैसा कि आपने देखा इस वोटिंग में रिलायंस का शेयर 48 परसेंट वोट पा करके जीत गया है। तो मैं रिलायंस के शेयर पे अभी आपको इसे प्रैक्टिकल में एक्सेल सीट में समझाऊंगा, लेकिन आप चाहें तो दूसरे जो शेयर एच डी एफ सी है, एच यू एल है, किसी में भी अप्लाई करके देख लेना। इसमें आपको पता चलेगा कि मैंने आपको क्या चीज़ समझाई है। रियल में यदि आपके मेथड समझ में आ गया और आप दूसरी सीटों पे भी खुद अप्लाई करके देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें नुकसान होने के चांस नहीं के बराबर है। और आपका ये डर भी निकल जाएगा कि मार्केट तो अभी बहुत हाई पे चल रहा है, अभी खरीदारी शुरू करें या नहीं करें। ऑटोमेटिक सिस्टम में आ जाओ, यदि मार्केट और बढ़ना हुआ तो ऑटोमेटिक खरीदारी होगी, नहीं बढ़ना हुआ होगा तो नहीं होगी। तो अब आइए रिलायंस की एक्सेल सीट वाला भाग समझना प्रारंभ करते हैं।
तो आपको समझाने के लिए ये मैंने रिलायंस के पिछले दो साल के डाटा N S E India dot com से डाउनलोड कर लिए हैं। तो N S E India dot com से मैंने दो सालों डाटा आप देखिए तीन दिसंबर 2018 से लेकर के चार दिसंबर 2020 तक के डाटा मैंने डाउनलोड कर लिए। इसमें मैंने क्लोज प्राइस तक के रख करके बाकी के फालतू के कॉलम इसमें से हटा दिए, उनको डिलीट कर दिया। उसके बाद मैंने लास्ट पचपन डेज हाई का एक कॉलम नया इंसर्ट किया, लास्ट ट्वेंटी डेज लो का एक कॉलम टर्टल ट्रेडिंग के अनुसार नया इंसर्ट किया, और एक हमने जो फिल्टर डाला था कि जब हम प्राइस को फीड करेंगे टर्टल ट्रेडिंग के लिए तब उसका लास्ट पचपन डेज हाई से उसके जो परसेंटेज डिफरेंसेज है वर्तमान प्राइस का, वर्तमान क्लोज प्राइस का हमने परसेंटेज में जो अंतर है पिछले पचपन डेज के हाई से वो 10% से लेके 20% के बीच में ही होना चाहिए। इसके लिए हमने एक कॉलम ऐड किया, ये percentage difference in close and पचपन डेज हाई का। तो अब पचपन डेज हाई के लिए हमें फार्मूला फीड करने के लिए हमें क्या करना होगा, पचपन दिन के बाद ही फीड हो सकता है ये। तो शीट में जब हम नीचे नीचे चलेंगे तो आप देखेंगे छप्पनवें दिन में मैंने फार्मूला दिया है यहाँ पर, बराबर मैक्सिमम डी टू से लेकर के डी फिफ्टी सिक्स तक का, D two to D fifty six तक का, क्योंकि पहला नंबर पे तो हेडिंग है तो दो से फिफ्टी सिक्स मानी पचपन दिन का ये हाई प्राइस, उसका मैक्सिमम प्राइस ये आ जाएगा। डी कॉलम पे ये देखो हाई है, तो इस जो हाईएस्ट हाई के अंदर दो नंबर से लेके 56 नंबर तक जो हाईएस्ट प्राइस होगा वो यहाँ ऑटोमेटिक फॉर्मूले के अनुसार आ जाएगा। तो ये आपको एक्सेल शीट में समझाने के लिए इस तरह मैंने फार्मूला दिया है। बाकी गूगल फाइनेंस शीट का फार्मूला अलग है, वो आप गूगल फाइनेंस शीट पे आपको मैं दिखा दूंगा अलग से। तो ये पचपन दिन के हाई का फार्मूला है। लास्ट बीस दिन के लो का फार्मूला ये मैंने भर दिया। ये ई नंबर पे लो चल रहा है, देखो ई जो कॉलम है इसमें लो आता है, तो ई सैंतीस से ई छप्पन तक का पिछले बीस दिन का लो प्राइस इसके अंदर आ जाएगा। और ये डिफरेंस है परसेंटेज में कि अभी जो क्लोज प्राइस इसका रिलायंस का मान लो चल रहा है अठारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को, उस क्लोज प्राइस का पिछले पचपन दिन का जो हाई प्राइस था 1321.20, उससे इसका जो डिफरेंस था 7.65% था। तो अभी हमें कोई ऑर्डर फीड नहीं करना है, हमें ऑर्डर कब फीड करना है, जब ये डिफरेंस 10% से 20% के बीच में हो। ये एक एक्स्ट्रा फिल्टर मैंने ऐड किया हुआ है, ये उस टर्टल ट्रेडिंग के जो मूल उन्नीस सौ अस्सी वाली जो टर्टल ट्रेडिंग थी उसमें नहीं था, लेकिन मैंने आप लोगों को और भी ज़्यादा प्रोटेक्ट करने के लिए और भी ज़्यादा इसको एक्यूरेट बनाने के लिए एक एक्स्ट्रा फिल्टर मैंने दिया है कि आपको प्राइस तभी फीड करना है जब ये परसेंटेज डिफरेंस जो है उस क्लोज प्राइस से दस परसेंट से लेके बीस परसेंट के बीच में हो। तो अभी तो हमें कोई प्राइस फीड नहीं करना पड़ा, आगे चलते रहेंगे मैं सीट में एग्जाम्पल को देखने के लिए। जब भी ये टेन परसेंट से ऊपर डिफरेंस हो जाएगा तभी हम प्राइस फीड करेंगे, तब तक आपको कोई प्राइस फीड करने की आवश्यकता नहीं है इसके अंदर। तो यहाँ देखिए, यहाँ ये डिफरेंस जो है टेन परसेंट से अधिक हो गया, eleven point three six percent हो गया। और यहाँ जो पचपन दिन का हाई प्राइस था one thousand four hundred seventeen point five zero था। तो अभी जो प्राइस चल रहा था इस मार्केट प्राइस, इसका क्लोज प्राइस जो है one thousand two hundred fifty six point four five था, बारह सौ छप्पन रुपये पैंतालीस पैसे था अभी जो है क्लोज प्राइस। और पचपन दिन का हाई जो था चौदह सौ सत्रह रुपये पचास पैसे था। तो आपको यहाँ खाली जीटीटी ऑर्डर फीड करके रखना है, अभी को हाथों शेयर नहीं खरीद लेना है। इस प्राइस पे आपको जीटीटी ऑर्डर लगा के रखना है कि ये दस परसेंट यानी ग्यारह पॉइंट छत्तीस परसेंट बढ़ के दिखाए। इस शेयर में इतनी हिम्मत होगी कि जब ये ग्यारह पॉइंट छत्तीस परसेंट इसके पचपन दिन का हाई से बढ़ के उस हाई को तोड़ेगा तभी आपका ऑर्डर ट्रिगर होगा। यहाँ लिखा है मैंने, देखो here close price and पचपन days high gap is more than ten percent so we start here. तो हमने क्या स्टार्ट किया, खरीदना स्टार्ट नहीं किया, हमने यहाँ जीटीटी ऑर्डर भरना स्टार्ट किया है, हमने यहाँ जीटीटी ऑर्डर को फीड करना स्टार्ट किया है। एक बार जब आप जीटीटी ऑर्डर फीड कर देते हैं तो बस आपको सीट को एक बार दिन में एक बार खोल के देख लेना है रोज मार्केट बंद होने के बाद कि ये पचपन दिन का हाई चेंज तो नहीं हुआ, चेंज हुआ तो उसके अकॉर्डिंगली इसको चेंज करना है। फिर चाहे ये परसेंटेज दस परसेंट से कम हो ज़्यादा हो, फिर ये शर्त नहीं है, एक बार स्टार्ट करने में ये शर्त है। उसके बाद तो आखिर दिखती बात है कि जब ये इस पचपन दिन के हाई के पास जाएगा तो परसेंटेज में टर्म्स में कम होता जाएगा ये, तो फिर इसको चेंज करने की शर्त नहीं है। हाँ, यदि सीट में पचपन दिन का हाई चेंज हो जाता है तो ही इसको चेंज करना है आपको। तो देखिए अभी काफ़ी दिन तक आपको बस सिर्फ रोज़ एक बार खोल के देखना देखना है, लेकिन यहाँ जब आपने देखोगे तो ये पचपन दिन का हाई बदल गया, चौदह सौ दो रुपये अस्सी पैसे हो गया। मार्केट प्राइस अभी भी बारह सौ अस्सी रुपये पचास पैसे चल रहा है, मार्केट प्राइस अभी भी one thousand two hundred eighty point five zero चल रहा है। मेरे साउथ इंडियन फॉलोअर के लिए मैं इंग्लिश में टर्म्स बोलता हूँ, क्योंकि वो ऐसा कमेंट्स में रिक्वेस्ट करते हैं कि ये इंग्लिश में बोला करो, आप हिंदी में नहीं बोला करो। तो मार्केट प्राइस अभी भी one thousand two hundred eighty point five zero चल रहा है, लेकिन पिछले जो फिफ्टी डेज का जो हाई था वो चेंज हो गया, one thousand four hundred two point eighty हो गया, तो हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ आपको कुछ दिन लगातार करना पड़ेगा, लगातार ही चेंज हुए, तीन दिन तक लगातार आपको इसको चेंज करते रहना पड़ा। उसके बाद फिर ये one thousand three hundred ninety two पे स्थिर हो गया, तो फिर आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो अब आपको यहाँ क्यों चेंज किया, यहाँ तो एट परसेंट ही था डिफरेंस, आपने कहा था टेन परसेंट, तो भाई एक बार स्टार्ट करने के लिए टेन परसेंट था, अब हमने स्टार्ट किया हुआ है, हमने ये भाव भर के रखा हुआ है, तो अब चाहे डिफरेंस कम भी हो जाए या तो यदि चेंज होता हो तो आपको चेंज करना ही है, क्योंकि जैसे जैसे उसके पास में जाएगा तो डिफरेंस तो कम होना ही है। टेन परसेंट से ट्वेंटी परसेंट के बीच में होने की शर्त क्या है, पहली बार जीटीटी ऑर्डर फीड करते समय, उसके बाद चेंज करते समय इस शर्त का ध्यान नहीं रखना, फिर तो इसको चेंज करना ही है। फिर कुछ दिन तक ये पचपन दिन का हाई स्थिर चला, उसके बाद वापस ये और कम हो गया, one thousand three hundred seventy four point two five हो गया। अभी तक कोई शेयर ना लिया है ना बेचा है, ये ऑटोमेटिक सिस्टम से आएगा, सिस्टम से नहीं आता है तो आपको बस सिर्फ इतना देखना है, एक मिनट का काम करना है, सीट को खोलना है, देखना है कि आपके उस सीट का कोई पचपन दिन का हाई ये चेंज करने की जरूरत तो नहीं है, या कोई नए शेयर में ऐसा हाई बढ़ने की जरूरत तो नहीं है जिसके अंदर ये जो है पचपन दिन के हाई से वो दस परसेंट से बीस परसेंट के बीच में ट्रेड कर रहा हो। बस इतना ही देखना है, एक मिनट के लिए खोल के आपका काम हो जाएगा उसके अंदर। यहाँ फिर आपको चेंज करना पड़ा तेरह सौ इकसठ पॉइंट नाइन जीरो और ये one thousand three hundred three eight point four zero आपको करना पड़ा, लेकिन सिर्फ अभी तक कोई भी ऑर्डर आपका ट्रिगर नहीं हुआ है। तो यहाँ चेंज करते करते यहाँ ये प्राइस रह गया आपका one thousand three hundred four point six zero, फिर और कम हो गया पचपन दिन का high one thousand three hundred four point four five.
इस तरह से करते करते आखिर एक दिन ये शुभ घड़ी आ गई कि आपका ऑर्डर यहाँ ट्रिगर हो गया। देखो ऑटोमेटिक आपका ऑर्डर यहाँ ट्रिगर हो जाएगा। और यहाँ मैंने लिखा है ना बाइंग ट्रिगर एट 1304.45। तो आप कहोगे ये कहाँ है, ये तो 55 दिन का हाई तो ज़्यादा है, आपने ये रॉन्ग लिखा है, आप तो ये कहोगे इस दिन ट्रिगर हुआ, तो ऐसा नहीं है भाई, आपने यहाँ जीटीटी ऑर्डर भर के रखा था, ये 55 दिन का हाई तो क्या आज, आज बनाया है इसने, ये 55 दिन का हाई जो यहाँ 1315 दिख रहा है आपको, ये तो 27 सितंबर 19 को बनाया, लेकिन आपने पहले से ये जीटीटी ऑर्डर 1304.45 पे किया हुआ था। जब ये इससे ऊपर गया यानी इसने 1315 तक गया, तो इस भाव प्राइस पे ये ऑर्डर आपका ट्रिगर हो गया। तो यहाँ बाइंग ट्रिगर हो गई आपकी 1304.45 पे। आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर हाथों हाथ आपको फीड करना है। जैसे ही बाइंग ट्रिगर हो जाए उस दिन मार्केट क्लोज होने के बाद आपको पिछले 20 दिन के लो पे स्टॉप लॉस आपको फीड करना है। ये है 1172.65। तो अब स्टॉप लॉस शुरू हो गए हैं। एक बार बाइंग ट्रिगर होने के बाद आपको सिर्फ stop loss per day check करना है कि ये चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये स्टॉप लॉस एक बार लगा देने के बाद आपको उसी प्रकार से सीट में चेक करते रहना है। जब भी ये स्टॉप लॉस चेंज होगा खाली आपको स्टॉप लॉस चेंज करना है। अब जो जो प्राइस ऊपर बढ़ता रहा यदि एक बार आने के बाद में, तो स्टॉप लॉस देखो यहाँ आपको 3 दिन तक लगातार चेंज करना पड़ा। 1174.30 से स्टॉप लॉस आपको बढ़ा के 1281.30 लाना पड़ा, क्योंकि अब 20 डेज का लो ये हो गया है। स्टॉप लॉस यदि चेंज हो रहा हो उस दिन चेंज कर रहा है, करना है, नहीं हो रहा हो तो नहीं करना है। फिर यहाँ जाके फिर मैंने अलग ब्राउन कलर से दिया है स्टॉप लॉस को, फिर बढ़ाना पड़ा आपको, क्योंकि अब इसका प्राइस बढ़ता जा रहा है। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आज तक आपने सुना ही होगा कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखना चाहिए, कि प्रॉफिट के पीछे पीछे स्टॉप लॉस बढ़ाना चाहिए। तो किस तरह से बढ़ाते हैं ये आज तक आपको पता नहीं था। तो आपको क्या करना है, पिछले जो 20 दिन का लोवेस्ट प्राइस है, लास्ट 20 डेज का लो, ये उस सीट में आपको मालूम चल जाएगा, जो मैंने गूगल फाइनेंस की ऑटोमेटिक सीट आपको टर्टल ट्रेडिंग की प्रोवाइड कराई है उसमें। तो ये आपको बस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आता रहेगा, इस तरह से बढ़ाते बढ़ाते चलना। यहाँ देखिए, यहाँ स्टॉप लॉस आपका अब क्या हो गया, 1321 हो गया। तो यहाँ आपका ब्रेक इवन पॉइंट आ गया, यानी आपने ये स्टॉक किस भाव पे खरीदा था रिलायंस का, 1304 रुपीज़ पे खरीदा था, और अब आपका स्टॉप लॉस ही जो है 1321 हो गया, उससे ज़्यादा हो गया। तो अब आपका यदि स्टॉप लॉस ट्रिगर भी होता है तो आप कुछ ना कुछ कमा के निकलेंगे। यहाँ तक तो आप लॉस में निकलते, लेकिन अब आप कुछ ना कुछ कमा के निकलेंगे। और अब चूंकि प्राइस लगातार बढ़ता जा रहा है, 20 डे का लो भी बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ आपको 3-4 दिन तक लगातार स्टॉप लॉस ही अपडेट करने पड़े, फिर आपको 2 दिन तक अपडेट नहीं करने पड़े। तो स्टॉप लॉस तो अब जैसे प्राइस बढ़ेगा तो लगातार स्टॉप लॉस अपडेट करने पड़ेंगे। अब यहाँ आपका स्टॉप लॉस क्या हो गया, 1422.55 हो गया। डेट भी आप देख सकते हैं, डेट क्या चल रही है अभी, ये 25 नवंबर चल रही है, लगभग 25 सितंबर को ये बाइंग ऑर्डर ट्रिगर हुआ था। देखिए आप, ये पीछे चल के मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। बाइंग ऑर्डर ट्रिगर आप कब हुआ था, 27 सितंबर 2019 को हुआ था। तो अभी 2 महीने हुए हैं।
और ऐसे करते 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 तीन महीने बाद 26 दिसंबर 2019 को आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। यानी ये स्टॉप लॉस आपने जीटीटी ऑर्डर लगा के छोड़ रखा था, बेचने का जीटीटी ऑर्डर लगा रखा था कि जब ये ट्रिगर होगा 1533.75 पे यदि प्राइस जाता है, इससे नीचे जाता है तो मेरा बेच देना। ये उसका 20 दिन का लो था और 26 दिसंबर को इसने ये 20 दिन का लो तोड़ दिया, प्राइस जो है इस प्राइस से नीचे चला गया। तो ऑर्डर तो आपने ये भरा हुआ था, तो इस प्राइस पे आपका शेयर ऑटोमेटिक बिक जाएगा। तो यहाँ हमने लिख दिया है प्रॉफिट बुकिंग ट्रिगर हो गई है। यहाँ पर हमने जो शेयर 1304.45 पे ख़रीदा था उसको हमने 1533.75 पे बेच दिया और यहाँ परसेंटेज टर्म में आपका प्रॉफिट जो हुआ वो 17.57% के लगभग हुआ। तो पहला प्रॉफिट बुक आपका रिलायंस में 26 दिसंबर 2019 को हो जाता। अगले दिन आप क्या दोबारा इस पचपन डेज के हाई पे ऑर्डर भरते? नहीं, नहीं भरते, क्योंकि अब आपका जो क्लोज प्राइस डिफरेंस है वो मात्र 4% है। और मैंने कहा था ना ये डिफरेंस जो है 10% से 20% के बीच में होगा तो ही आप इसको स्टार्ट करेंगे। तो आप बस आपको सीट चेक करते रहना है, 10% से ऊपर ये डिफरेंस हो जाए, ये गैप, ये कब हुआ? 30 जनवरी 2020 को हुआ। ये आपका जो क्लोज प्राइस और पचपन डेज के हाई का गैप जो है 10.74% हो गया, तब आपको स्टार्ट करना है, तब आपको फिर से स्टार्ट अगली बाइंग के लिए स्टार्ट करना है। और आपने इस, इस पचपन डे के हाई 1617.55 पे आपको जीटीटी ऑर्डर भरना स्टार्ट करना है। जैसे मान लो आपने 30 जनवरी 2020 को भरना स्टार्ट किया, फिर ये काफ़ी दिन तक चेंज नहीं हुआ तो आपको कोई ये ऑर्डर भरना चेंज नहीं करना पड़ा। फिर यहाँ ये कम होकर के सोलह सौ नौ रुपये हो गया तो आपको ये चेंज करना पड़ा 9 मार्च 2020 को। दो महीने तक कोई इसको चेंज करने के बीच में आपको आवश्यकता लगभग नहीं पड़ी। फिर ये 1609 काफ़ी दिन तक पचपन देर का हाई चला। फिर ये जैसे जैसे कम हुआ, कई बार क्या होता है चार पाँच दिन लगातार भी आपको चेंज करने की जरूरत पड़ती रह सकती है। मुझे लगता है अब आप ये सीट काफ़ी अच्छी तरह समझ में आने लगी होगी आपको। पंद्रह सौ आठ रुपये आपने कर दिया, लेकिन शेयर का प्राइस अभी जो है बारह सौ सैंतीस रुपये ही चल रहा था। बस इसकी शर्त इतनी सी है कि पहली बार जब आप शुरू करो तो ये जो परसेंटेज डिफरेंस है ये 10 से 20% के बीच में होना चाहिए। जैसे कोई यहाँ चाहता तो पहली बार शुरू कर सकता था, लेकिन यहाँ उसको पहली बार शुरू करना मना था मेरे नियम के अनुसार। तो अब आप ये इसलिए बनाया गया नियम कि आप एकदम इसमें ये राई के पास में आके नहीं फंस जाएं। एक बार कोई शेयर 10% टूट जाता है उसका हाई बना के, उसके बाद उसमें इतनी कैपेसिटी हो कि वो वापस उस 10% को क्रॉस करे तो ही वो शेयर आएगा। तब इसको देखो नीचे चलते गए, 1508 का आपने ये जीटीटी ऑर्डर भरा हुआ था, तो 7 मई 2020 को ये शेयर जो है 1460 पे एक दिन पहले बंद हुआ था, उसके बाद 1513 तक का इसने हाई बनाया, तो यानी इस 1508 के ऑर्डर को इसने ट्रिगर कर दिया और आपकी सेकंड बाई ट्रिगर हो गई 1508 रुपये पे। आपको बाइंग ट्रिगर होते ही हाथों हाथ ही अगले दिन से स्टॉप लॉस लगा देना है, जो क्या होगा 20 दिन के लो ग्यारह सौ रुपये के बराबर हुआ। फिर ये इसको आपको हाई को जो ट्रैक करना बंद कर देना है, स्टॉप लॉस को ट्रैक करना है एक बार खरीदने के बाद। फिर आपने इस स्टॉप लॉस को जैसे जैसे चेंज होता रहे वैसे वैसे इसको चेंज करते रहना है। कभी कभी तीन दिन तक चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी दो दिन लगातार चेंज करने की जरूरत पड़ेगी। तो जैसे शीट ऑटोमेटिक बताएगी कि पिछले बीस दिन का लो क्या है उसका, जिसे आपको मैनुअली देखना ही नहीं पड़ेगा। तो ये चेंज होता गया, शेयर जैसे जैसे बढ़ता गया वैसे वैसे ये लो बढ़ता गया। और यहाँ देखिए ये पिछले बीस दिन का लो पंद्रह सौ इकसठ हो गया। आपने अब लिया उसको जो है ऊपर जाके दोबारा मैं आपको याद दिलाता हूँ। देखो आपने इसको पंद्रह सौ आठ पे लिया था और यहाँ इसका आपका ब्रेक इवन पॉइंट स्टार्ट हो गया, क्योंकि अब स्टॉप लॉस ही पंद्रह सौ आठ से ऊपर पंद्रह सौ इकसठ हो गया है। फिर स्टॉप लॉस जो जो बढ़ता गया बढ़ता गया वैसे वैसे स्टॉप लॉस बढ़ता जाता है। आपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सुना होगा, तो यही है वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कि ज्यों ज्यों ये शेयर का प्राइस बढ़ता जाता है त्यों त्यों आपका स्टॉप लॉस भी बढ़ता जाता है। एक समय ऐसा आएगा कि ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाएगा और शेयर आपका ऑटोमेटिक बिक जाएगा और गो घाटे में नहीं बिकेगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में प्रॉफिट में बिकेगा। मैक्सिमम प्रॉफिट जो मिल सकता था वो आपको मिलेगा। और वो देखो उस समय कब आया, सात सितंबर दो हज़ार बीस को आया, जब आपने स्टॉप लॉस भर रखा था टू थाउजेंड फोर्टी सेवन रुपीज़ का, और टू थाउजेंड फोर्टी सेवन रुपीज़ का ये ट्रिगर हो गया, क्योंकि इसमें two thousand forty four point two five तक ये लो बनाया इसने सात सितंबर को, तो ये ऑर्डर आपका ट्रिगर हो, हो गया और इसमें आपका शेयर बिक गया। दो हज़ार सैंतालीस रुपये भी इसको यदि बिकना हुआ माने तो आपको पंद्रह सौ आठ में आपने खरीदा और दो हज़ार सैंतालीस में बेचा, thirty five point seven four percent profit हुआ आपको इस ट्रेडिंग के अंदर, thirty five point seven four percent profit हुआ। उसके बाद नियम के अनुसार आपको दोबारा ऑर्डर इसलिए नहीं बढ़ना है क्योंकि अभी ये डिफरेंस जो है पचपन डे हाई का और मार्केट प्राइस का डिफरेंस टेन टू ट्वेंटी परसेंट की रेंज में नहीं है। जब ये दस से बीस परसेंट की रेंज में हो तो ही आपको बढ़ना है। यहाँ जाके आप चाहते तो वापस इसको ऑर्डर को बढ़ना स्टार्ट इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बीस से कर सकते थे, जिसमें आप क्या करते इस two thousand three hundred sixty nine point three five पे जीटीटी ऑर्डर भरते, जो अभी तक भी ट्रिगर हुआ नहीं, अभी तक आया नहीं, और धीरे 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 इसको चेंज करते रहते जो जो ये कम होता। तभी तो पचपन डेज का आई यही है। यहाँ जाके ये चार दिसंबर को कम हुआ था, तेईस सौ छत्तीस रुपये हुआ, टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपये हुआ। तो यहाँ आप इसको चेंज कर देते तो जब भी ये ट्रिगर होता ऑटोमेटिक आ जाता। इस प्राइस पे अभी रिलायंस आगे यदि नहीं जाएगा तो ये शेयर आपके आएगा नहीं, कभी गया तो समझ लो कि अब इसमें नई फ्रेश तेज़ी बनने वाली है। तो ये है सारा turtle trading का सिस्टम। ये सीट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा रहा हूँ, आप डिस्क्रिप्शन से इस सीट को डाउनलोड करके फर्दर आगे समझ सकते हैं।
अब मैंने आपको जो गूगल फाइनेंस पे इसकी सीट बनाई है, गूगल फाइनेंस पे जो ऑटोमेटेड सीट बनाई है, जिसके अंदर मैंने निफ्टी फिफ्टी के शेयर भी रखे हैं, निफ्टी टू हंड्रेड के शेयर भी रखे हैं, Nifty mid and small cap four hundred के शेयर भी रखे हैं, उस गूगल फाइनेंस सीट के बारे में अब समझा देता हूँ अगले भाग में।
तो ये है गूगल फाइनेंस की वो ऑटोमेटिक सीट जो मैंने टर्टल ट्रेडिंग के लिए बनाई है। सिंपली इस सीट के तीन भाग है, एक में निफ्टी फिफ्टी के सारे स्टॉक लिए गए हैं, दूसरे भाग में निफ्टी टू हंड्रेड के सारे स्टॉक लिए गए हैं और तीसरे भाग में Nifty mid and small cap four hundred के हंड्रेड के सारे स्टॉक लिए गए हैं। तो इसमें निफ्टी के जो टॉप फोर हंड्रेड कंपनीज है, सारी चार सौ टॉपर कंपनी आ गई है। तो अब आपको समझाने के लिए पहले निफ्टी फिफ्टी वाले के अंदर बता देता हूँ।
इस शीट में क्या क्या कॉलम है देख सकते हैं आप। स्टॉक नेम है, फिर इसका वर्तमान मार्केट प्राइस है, सीएमपी मानी करंट मार्केट प्राइस। फिर मैंने फार्मूला दिया है कि इसका पचपन डे का हाई प्राइस क्या है, तो ये फार्मूला आप खुद की सीट बनाए तो यहाँ से कॉपी कर सकते हैं इसमें। और इस रा सीट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रहा हूँ और मेरे ब्लॉग पे भी प्रोवाइड कराया हुआ है मैंने। मेरा ब्लॉग जो mahesh kaushik डॉट कॉम है उसी का लिंक दूंगा मैं, ताकि आप लोग बाद में भी इसको देख सकें समय पर। Mahesh Kaushik automated Google finance sheet for turtle trading with advance filter ये मैंने दिया हुआ है। तो इसमें ये जो दोनों सीटों के लिंक मैंने प्रोवाइड करा रखे हैं, एक तो रा सीट है जिसके अंदर आप जो है फार्मूला वगैरह को कॉपी कर सकते हैं, और दूसरी फास्ट लोडिंग सीट है जो Web Page View होता है वो फास्ट लोड होता है। कई बार रा सीट के ओपन होने में, लोड होने में दिक्कत आती है। तो इसमें पचपन डेज हाई का फॉर्मूला दिया हुआ है ऑटोमेटिक आएगा, और बीस दिन के लो का फॉर्मूला दिया हुआ है ऑटोमेटिक आएगा। डिफरेंस कितना है पचपन डे के हाई में वर्तमान प्राइस का, वो ऑटोमेटिक आएगा। और ये डिफरेंस जैसा कि मैंने आपको अभी बोर्ड पे समझाया कि यदि दस परसेंट से बीस परसेंट के बीच में है तो ही हमें जीटीटी ऑर्डर फीड करना है। तो जब तक ये बीच में नहीं है, यहाँ ऑटोमेटिक आउटपुट लिखा आएगा नो नीड टू अपडेट। तो अब आप जैसे देखोगे ये निफ्टी का शेयर जो है आयसर मोटर है, इसके अंदर इसका जो वर्तमान प्राइस जो है दो हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये है और पचपन दिन का जो हाई है वो दो हज़ार सात सौ सत्ताईस रुपये है। तो ये इसके टेन परसेंट से बीस परसेंट की रेंज में है। तो यहाँ ये अपडेट द जीटीटी ऑर्डर है कि यहाँ से आप जीटीटी ऑर्डर बढ़ना आयसर मोटर में शुरू कर सकते हैं कि सत्ताईस सौ सत्ताईस के ऊपर जाएगा तो आयसर मोटर हमें खरीदना है। तो यदि वास्तव में ये ऊपर गया तो समझ लो इसमें एक फ्रेश रैली चालू हो गई है। और एक बार खरीदने के बाद आपको इस बीस दिन के लो पे स्टॉप लॉस भरने की आवश्यकता पड़ेगी, उससे पहले इस बीस दिन के लो का कोई काम नहीं है। तो ये मैंने कंडीशनल फॉर्मेटिंग दी हुई है, जिन जिन शेयरों में ये अपडेट जीटीटी ऑर्डर ऑटोमेटिक आएगा उनके अंदर येलो कलर भी ऑटोमेटिक आएगा। इसको कहते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग इस सीट के अंदर। तो निफ्टी के सिर्फ दो शेयरों में आ रहा है। दूसरा है रिलायंस। रिलायंस का जो अभी वर्तमान प्राइस है दो हज़ार के आसपास है और पचपन दिन का हाई इसका तेईस सौ नौ रुपये है। तो ये इसके पंद्रह परसेंट बिलो है, यानी दस से बीस परसेंट की रेंज में होना चाहिए। तो रिलायंस दस से बीस परसेंट की रेंज में है। दोबारा रिलायंस यदि तेईस सौ नौ से ऊपर जाता है तो ही हमें खरीदना है, नहीं तो हमें नहीं खरीदना। एक बार खरीदने के बाद इसके बीस दिन के लो पे हम इसको स्टॉप लॉस बढ़ना स्टार्ट कर देंगे। फिर ये निफ्टी टू हंड्रेड में भी ऐसे ही दिए हुए हैं, इसमें ये आपके अलग अलग शेयर इसमें भी ट्रिगर हो रहे हैं। ट्रेंट जैसे ट्रिगर हो रहा है, माइंड ट्री जैसे ट्रिगर हो रहा है। ट्रिगर का मतलब हाथों हाथ नहीं खरीदना, आप इसमें जीटीटी ऑर्डर बढ़ना शुरू कर सकते हो। ट्रिगर का अर्थ ये है कि आप इसमें जी जीटीटी ऑर्डर बढ़ना शुरू कर सकते हो, इसको हाथों हाथ नहीं खरीद खरीदना है। और ये बीच में जो नेट बंद हो गया इसलिए लिखा आ रहा है वर्क ऑफलाइन, इसको मैं काट देता हूँ। और इसी प्रकार ये Nifty mid and small cap stock है, तो इसके अंदर भी ये किसी किसी में अब दिखाएगा अपडेट जी जी टी टी ऑर्डर। इसको जैसे आप नीचे भी आप देख सकते हैं।
किसी किसी जैसे ब्लू डाट में लिखा रहा है। तो अब इसका वर्तमान प्राइस जो है तीन हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये है, तो चार हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये अस्सी पैसे पे आपको इसका जीटीडी ऑर्डर लगा के रखना है। एक बार आप स्टार्ट करने के बाद तो आपको रोज़ अपडेट करते चलना है इसको, और एक बार स्टार्ट करने में इसका ध्यान रखना है कि ये 10 से 20 परसेंट की रेंज में हो। वजह क्या है वो मैंने अभी आपको पहले बोर्ड पे समझा दी है। तो इसका, इसके दो प्रकार की सीट के लिंक है। ये तो है रा सीट है विद फार्मूलाज है, इसमें तो आप जब यहाँ क्लिक करेंगे तो आप फार्मूला देख सकते हो, जैसे 20 दिन के लो का क्या फार्मूला है, पचपन दिन के आई का, ये ऊपर फार्मूला बार में दिखेगा, आप कॉपी भी कर सकते हो। और कॉपी करने के लिए जिनको सिस्टम नहीं पता मैं बता देता हूँ, लोग बाग बार बार जो है फॉलोअर कमेंट करके पूछते हैं साहब कॉपी कैसे करें, कॉपी कैसे करें। तो इसको आपको फाइल मेनू पे जा कर के क्लिक करना है कॉपी करने के लिए। यहाँ फाइल मेनू पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जो मेक ए कॉपी में जाना है आपको। देखो बहुत से लोगों को ये नहीं आता, मेरे पास अक्सर ऐसी रिक्वेस्ट आती रहती है, एक्सेस रिक्वेस्ट, कोई कहता है मुझे एडिट करना है, कोई कहता है मुझे कॉपी भेजो। तो अब आप सीख लो अच्छी तरह से। फाइल मेनू पे आपको क्लिक करना है, उसके बाद मेक ए कॉपी पे जाना है। मेक ए कॉपी में जब इस तरह से आपके माई ड्राइव में कॉपी होगी, आपका जो google drive है उसके अंदर ये कॉपी हो जाएगी। आप मेरे वाली सीट में फार्मूला एडिट नहीं कर सकते, लेकिन जब आप इसको नए नाम से कॉपी कर लेंगे ना, जैसे मान लीजिए आपका नाम जो है नितिन पोटाडे जी है, तो आप ये Mahesh Kaushik की जगह इसको जो है यदि नितिन पोटाडे नाम से कॉपी कर लेंगे, नितिन पोटाडे मान लीजिए आपका नाम है नितिन पोटाडे जी, ऐसे google finance sheet बनाते हैं, उनका खुद का यूट्यूब चैनल भी है और मैंने उनसे ही google finance sheet बनाना सीखा है। आप नितिन पोटाडे जी के चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं उनका कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा, मेरा उनसे कोई कॉन्टैक्ट नहीं है, लेकिन वो मैं एज ए गुरु मानता हूँ उनको, इतनी अच्छी सीट बनाई उन्होंने। तो आप जैसे नितिन पोटाडे जी आपका नाम यदि हो तो Nitin Potade turtle trading portfolio builder नाम से इसको ऐसे सेव कर लेंगे तो आपके google drive में ये सीट अलग नाम से सेव हो जाएगी। उसके बाद आप इसके अंदर फार्मूले कॉपी कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, कुछ भी आप उसके बाद इसके अंदर कर सकते हैं। तो जब ये कहाँ मिलेगी, जैसे आप अपने google drive में जब आप जाएंगे ना, ये मान लो मेरा google drive खुला हुआ है, तो इस तरह से कॉपी करने के बाद जब आप अपने google drive को रिफ्रेश करेंगे तो उसके अंदर जिस भी नाम से आपने सेव की है वो सीट उस आपके google drive में दिखाई दे जाएगी। जैसे हमने जो है Nitin Potade turtle trading portfolio नाम से सेव की थी, देखो ये ऊपर आ गई Nitin Potade turtle trading portfolio builder. तो इससे आपकी सीट ये खुद की पर्सनल सीट बन जाएगी, ये मेरे वाली नहीं रहेगी फिर। और ये कहाँ मिलेगी मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ कि इस सीट को वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अलावा आप जो कहाँ से देख सकते हैं, बाद में कभी आइंदा जरूरत पड़े तो आप mahesh kaushik dot com जो मेरी वेबसाइट खोलेंगे, mahesh kaushik dot com, इसमें एक तो ये मेरी जो डेली रिकमेंडेशन वाली सीट का लिंक दिया हुआ है। डेली रिकमेंडेशन वाली सीट में आप फार्मूले वाली सीट देख सकते हैं, उसका लिंक अलग से दिया हुआ है। और टर्टल ट्रेडिंग सीट को मैंने एक ब्लॉग पोस्ट से लिंक कर दिया है। जब आप टर्टल ट्रेडिंग सीट पे क्लिक करेंगे तो एक ब्लॉग पोस्ट खुल जाएगी इसके अंदर।
ये जो पेज ओपन हो जाएगा इसमें जो है Mahesh Kaushik automated Google finance sheet for turtle trading with advance filter मैंने दिया हुआ है। इसमें पहले rule of turtle trading simple भाषा में समझाए गए हैं, फिर बाद में मैं वीडियो आ जाएगा तो वीडियो का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा ताकि यहीं से आप वीडियो भी देख सकेंगे। और फिर ये जो है ऑटोमेटेड google finance sheet का लिंक मैंने यहाँ turtle trading के लिए जो शीट बनाई उसका लिंक यहाँ दिया हुआ है। ये रा शीट का लिंक दिया हुआ है जिसके अंदर फार्मूलाज है, बट फार्मूला वाली शीट जो है स्लो लोडिंग होगी। और यदि आप fast loading web page view देखना चाहते हैं तो web page view fast loading का लिंक मैंने यहाँ दे रखा है, लेकिन इसके अंदर फार्मूला नहीं होंगे। जैसे दोनों सीट ओपन करते हैं, Web Page View वाली ओपन करते हैं तो ये Web Page View वाली ओपन हो जाएगी। ये थोड़ी फास्ट लोडिंग है, इसके अंदर ये चूंकि गूगल के जो कंप्यूटर होते हैं उनमें लोड होती है, इसलिए इसमें सीधे जो है फटाफट लोडिंग हो जाता है। लेकिन इसके अंदर आप कमी यही होती है कि इसमें आप फार्मूला नहीं देख सकते। और रा सीट यदि आप बैक जाते हैं वापस इसके अंदर, यदि आप रा सीट ओपन करते हैं तो ये रा सीट ओपन हो जाएगी और फिर इससे आप फॉर्मूला भी देख सकते हैं और google drive में कॉपी करके जैसे मैंने आपको बताया है वैसे आप रा सीट से खुद की सीट भी बना सकते हैं।
तो मैं आशा करता हूँ turtle trading का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और मेरी भगवान से ऐसी प्रार्थना है कि ये आपके जो है ट्रेडिंग के अंदर बहुत ही उपयोगी साबित हो। मुझे विश्वास है कि आप पूरा मेथड समझ गए हैं। फिर भी कोई शंका हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट का रिप्लाई देने का प्रयास करता हूं। फिर भी सवा लाख फॉलोअर है तो सभी कमेंट्स का रिप्लाई भी नहीं मिलता और सभी ईमेल का रिप्लाई भी नहीं मिलता। मेरे पास प्रतिदिन जो है पचास सौ ईमेल आते हैं, तो उनमें से मात्र आप समझ सकते हैं कि मैं दो तीन पाँच परसेंट अकेला आदमी कितने रिप्लाई करूँ कर सकता हूँ। और कमेंट के भी जवाब इसी अनुपात में मिलते हैं, लगभग पाँच से दस परसेंट भाग्यशाली लोगों को ही कमेंट के जवाब मिलते हैं। पर मैं कोशिश पूरी करता हूँ कि मैं अधिक से अधिक लोगों को रिप्लाई दे सकूं। तो आप कमेंट करके अवश्य पूछिएगा आपको कोई समस्या हो तो। और turtle trading का वीडियो आने में टाइम इसलिए लगा कि एक तो इसमें फार्मूले ढूंढने में काफ़ी मेहनत का कार्य था। आपने देखा होगा कि फार्मूले बनाने में, गूगल फाइनेंस में ऑटोमेटिक शीट बनाने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इस वीडियो को तैयार करने के अंदर, इसलिए मुझे इतना टाइम लगा। दूसरा, मेरी पत्नी जो बीमार हो गई थी उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, उसके जो है पथरी भी बता दी, किडनी में पथरी का पेन बता दिया, फिर डॉक्टरों ने इसके बीपी डायग्नोस कर दिया, फिर डॉक्टरों ने कह दिया कि आपकी पत्नी का तो टाइफाइड हो गया। लेकिन आप सब लोगों का प्रेम और दुआ मेरे साथ इतनी है कि वो टाइफाइड, किडनी का पेन, पथरी का पेन, दर्द, ये पूरा हफ्ता लगभग मेरा हॉस्पिटलों में बीता है। रात को हॉस्पिटलों में सो सो के मेरे पीठ में जो पेन होने लगा, दर्द होने लगा, तो ये सब समस्याओं से मैंने निजात पा ली है। पत्नी जी अब पूर्ण स्वस्थ हो गई है। ये सब आप लोगों की दुआओं का फल है। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। और जाने से पहले मेरी पुस्तकों के बारे में बात कर लूँ। फॉलोअर्स को लगातार कमेंट करें कि साहब option trading से पैसों का पेड़ कैसे लगाएं। इस पुस्तक का
अभी ई बुक वर्जन ही उपलब्ध है, वो पूछ रहे हैं साहब प्रिंट वर्जन कब तक आने वाला है, इंग्लिश ट्रांसलेशन कब तक आने वाला है। तो प्रभात प्रकाशन से मेरा एग्रीमेंट दोनों से हो चुका है। मेरी पिछले दिनों उनसे फ़ोन पे बात हुई है, वो कह रहे हैं कि लगभग पाँच सात दिन में ही हम इंग्लिश वर्जन भी उपलब्ध करा देंगे और प्रिंट वर्जन भी उपलब्ध करा देंगे। दूसरी आप लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि अहमदाबाद के एक प्रकाशन से मेरा जो है, मेरी चारों पुस्तकों को गुजराती भाषा में ट्रांसलेट करके छापने का एग्रीमेंट हो गया है। तो गुजराती भाषा में भी मेरी चारों पुस्तकें आपको अति शीघ्र उपलब्ध होने वाली है। तो ये सब भी आप लोगों की दुआओं का ही फल है कि मेरी पुस्तक, मुझे भी बड़ी खुशी है कि हिंदी इंग्लिश में तो मिल ही रही है और अब गुजराती ट्रांसलेशन भी उनका शुरू हो गया है। तो विश्व की तीन भाषाओं में मेरी पुस्तक अब उपलब्ध हो गई है। गुजराती पुस्तक भी अहमदाबाद का जो प्रकाशन गुजराती ट्रांसलेशन करवा रहा है, लगभग दो तीन महीने में आपको गुजराती भाषा में भी मेरी पुस्तकें मिलने लगेगी और फिर जो आने वाली पुस्तकें हैं वो भी आपको गुजराती भाषा में मिलने लगेगी। तो मैं आप लोगों का ज़्यादा समय नहीं लूँगा, आप लोग आखिरी तक मेरे साथ रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, नमस्कार।
डिस्क्लेमर, शेयर बाजार में निवेश बाजार के जोखिम के अधीन है। यद्यपि मैं Mahesh Chander Kaushik सेबी से पंजीकृत रिसर्च एनालिस्ट हूं तथा मेरी तरफ से बेस्ट जानकारी प्रोवाइड करने का पूरा प्रयास करता हूं, पर शेयर मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग या निवेश का सिस्टम 100% परफेक्ट नहीं होता। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी से आपको शेयर बाजार में 100% लाभ ही होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, आपको इससे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी को सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए समझा जावे तथा इसमें बताई गई जानकारी का उपयोग स्वयं विवेक से करें। मैं इस वीडियो का निर्माता किसी भी नुकसान के लिए उत्तरदायी नहीं रहूंगा। धन्यवाद।